Acidic Property को सिद्ध करने वाला अगला है Eustrification क्या होता Eustrification? जब भी Carboxylic Acid, Alcohol के साथ react करते हैं तब तब वो Esteres बनाते हैं तो ये reaction टेंथ में भी थी थोड़ी बहुत आपको याद होगी अगर कि Whenever Alcohol, Whenever Alcohol reacts with Carboxylic Acid Whenever Alcohol reacts with Carboxylic Acid They form Eustrers and Water और यहाँ पर आपको जरुरत पढ़ती है Concentrated H2SO4 के By the way ये जो Eustrers होते हैं इनका General Formula रहता है इनका General Formula है RC Double Bond O RC Double Bond O OR- तो ये इनका General Formula रहता है This is the General Formula of an Eustrers Double Bond O तो चलो एक बार जरा देख लेते हैं कि जो reaction है ये कैसी हो रही है और ये जो reaction है ये बड़ी ही exceptional category के है बड़ी अजीब reaction है ये क्या अजीब है कि यहाँ पर alcohol react कर रहा है Carboxylic Acid के साथ अगर मैं आपको बोलूँ compare करने के लिए कि कौन acid है कौन base है तो आप बोलेंगे कि देखो सर Carboxylic Acid तो alcohol से बहुत दूर है पढ़ा था हमने क्या पढ़ा था कि ये देखो सर आपने यहाँ पर यह जो list बताई थी इसके साथ से दीखे Carboxylic Acid तो बहुत दूर है Acidic Strength में and alcohol तो बहुत पीछे है इसका मतलब अगर हम इनका reaction करवा रहे है alcohol का Carboxylic Acid का तो confirm है कि Carboxylic Acid एक acid का का काम करेगा Carboxylic Acid जो है वो एक acid का का काम करेगा and alcohol as a base का का काम करेगा तो उसे क्या तो देखो सर जो base होते हैं वो OH-list करते है and जो acid होते हैं वो H-list करेंगे तो होगा क्या यह जो alcohol होता है न सर यह देखे है alcohol होता है न ROH and Carboxylic Acid होता है let's say कि R-COOH तो देखो सर क्या होगा कि alcohol में से यहां से OH कटेगा and Carboxylic में से यहां से H कटेगा और यह जो water बनेगा ना है तो यह water H-2O बनके अलग होगा तो basically alcohol में से OH निकलेगा क्योंकि सर alcohol जो हैं वो competitively base बन जाएंगे तो OH release करेंगे and Carboxylic Acid में H-plus release होएगा Estrification बड़ा अजीब है यह OH release करता है भाई यह एक अचमबा Estrification normally होना क्या चाहिए Carboxylic Acid एक Acid है और alcohol के मुकाबले काफी strong है तो Carboxylic Acid H-plus release करना चाहिए था लेकिन वो उल्टा करता है वो OH को release करता है जबकि alcohol इसको OH release करना चाहिए था यह release करता है H इसलिए यहां पर उल्टा गेम है यह उल्टा है मतलब उल्टा है फिलिप है यह तो कैसे है जरा एक बार इसको समझते हैं तो यह मैं हटा रहा हूँ यह ऐसा ना हो करके देखो कैसे होगा मैं यहां पर लिख रहा हूँ एक alcohol तो alcohol let's say R-O-H और जब यह react करेंगे in the presence of concentrated H2SO4 के साथ तो होता यह है कि alcohol में से H plus कटके अलग होता है और कर्बॉक्सलिक में से OH कटके अलग होता है जिसकी वज़े से यह जो R-O यह देख रहे हो R-O और यह जो है न dash C double bond O-R यह आपस में जुड़ जाते हैं देखो यह वाला जो हिस्सा है और यहाँ पर यह वाला हिस्सा यह आपस में combined हो जाएंगे और बच के क्या बन जाएगा यहाँ पर second चीज़ जो बनेगी वो बनेगी water जो बनेगी यहाँ पर वो बनेगी water तो यहाँ पर alcohol H plus release करता है and carboxylic acid OH minus release करता है एक बार mechanism देखेंगे तो अच्छे तरह समझ में आ जाएगा तो let's take the mechanism for this mechanism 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 देख लेते हैं तो देखें यहाँ पर क्या हुआ सबसे पहले यहाँ पर है एक carboxylic acid let's say यह मैंने क्या लिखा R dash है न C double bond O OH यह carboxylic acid है इसका reaction सबसे पहले होता है concentrated H2SO4 के साथ अच्छा यह जो concentrated H2SO4 है इसको मैं H plus HSO4 minus इसको ऐसा भी ले सकता हूँ है ना H2SO4 है ना तो यहाँ पर यह जो H plus है यह H plus यह H plus इस carbon के उपर आकर के इस oxygen के उपर आकर अटेक कर देता है क्यों अटेक कर देता है देखें oxygen के पास क्या है loan pair oxygen के पास क्या है loan pair और oxygen के वैसे एक फितरत है जैसे देखता है कि सामने वाला तकलीफ में चल पड़ता है अपने electron देने के लिए है ना तो यह जो H plus है यह जा करके अटेक कर लेता है इसके उपर अब जैसे इसके उपर अटेक कर लेगा यह देखें क्या बना R dash C यहाँ पर oxygen और यहाँ पर आ गया OH और यहाँ पर आ जाएगा plus charge और यह है double bond यहाँ से OH सही है ज़रह देखो यह जो H plus है जब इसके उपर अटेक कर लेगा तो यह OH बन जाएगा और oxygen के उपर यहाँ पर क्या आ गया oxygen के उपर आ गया plus charge oxygen के उपर आ गया plus charge अब आप जानते हैं oxygen के उपर जैसे plus charge आ जाता है तो oxygen बोलता है गलत बात नहीं आना चाहिए तो अब यहाँ पर oxygen क्या करता है कि यह जो double bond वाले electron है इसको अपनी तरफ ले लेता है क्यों? क्योंकि मैं तो electron negative हूँ मेरे उपर plus charge आ जाएगा तो कैसे चलेगा? तो अब उसने इसके electron ले लिया जिसके वज़े से अब यह जो है यह बन गया R-C-OH और अब carbon के उपर plus charge आ गया अब यह जो है यह carbon के उपर plus charge आ गया देख रहे हो पहले oxygen अपने electron hydrogen को दे करके यहां से OH बना लिया फिर बाद में इस double bond electron को अपने तरफ खींच लिया तो यह बना R-C-OH और side में आ गया OH अब यहां पर carbon के उपर plus charge आ गया यह जो carbon है इसके उपर plus charge आ गया carbon के उपर plus charge देखते ही यह जो alcohol है अब आप देखिए alcohol भी तो है picture में यह जो सारा खेल था अब यहां पर इस oxygen को पता चला alcohol के oxygen को पता चला कि carbon के उपर negative charge है तो यह चल पड़ा offer देने के लिए आपके पास positive charge है मैं हूना है मिरे पास loan pair है मैं आपको देता हूँ तो alcohol में जो oxygen है उसके उपर का जो loan pair है यह जा करके carbon के उपर अब attack करना शुरू कर दिया अब जब यह attack करेगा तो ध्यान दीजी क्या बनेगा यह बनेगा R-C उपर आ गया यहां पर OH और इधर पर आ गया OH और इस तरफ से oxygen जोड़ गया एक तरफ hydrogen है और एक तरफ यह देखे यह यहां पर R है और एक तरफ यहां पर H है एक तरफ R है और एक तरफ H है लेकिन क्या यहां पर oxygen के उपर positive charge जा जाजएगा जरा देखो क्या यहां पर oxygen के उपर positive charge जाजएगा येस अब क्या फिर oxygen के उपर positive charge फिर oxygen क्या बोलेगा किसी ना किसी के तो कर्बानी देनी पड़ेंगे बाबा, किस की दें तो ये बोलता है बाज़ु वाले hydrogen को कि तू एक काम कर तू अपने electron मुझे दे दे और तू जाके औलग हो जा तू जाके औलग हो जा तो ये जो hydrogen है, जरा notice करना ये जो hydrogen है, ये यहां से अब बिचारा अलग होएगा और वो भी hydrogen नहीं H+, कौन अलग होगा H+, तो ये जैसे यहां से निकल रहा होता है, ये जो H+, जैसे ये यहां से निकल रहा होता है, चलो एक और step बना देता हूँ, क्या होता है यहां पर, कि ये देखो, ये R' से, ये C है, ये OH, यहां पर OH और यहां पर देखो, oxygen and side में कौन जुड़ा होगा था, R, तो यहां से H+, अलग हो गया, ये देखे, ये H+, अलग हुआ ही था, लेकिन ये जो दूसरा OH है ना, इसके पास भी तो oxygen है और इसके पास loan pair है, ये देख रहे हो क्या, ये उपर वाला OH, इसके पास जो oxygen है, उसके पास भी तो loan pair है, तो ये OH बोलता है, इस hydrogen के, अरे तु भी चारा दुखियारा, चल आजा, देख रहे हो क्या, यहां से इस oxygen ने H+, को निकाला, तब तक ये दूसरा OH है, उसका जो oxygen है, उसके पास loan pair है, और उस oxygen ने बोला कि, भाई तो एकाम कर, तो मेरे पास आजा, अपन दोनों bond बनाते हैं, ठीक है, अब ये जाकर इससे चिपक गया, और जब ये इससे जाकर के चिपकेगा, तो देखें क्या बना, R-O, OH, यहां से OH2, और ये बना oxygen, and side में, R तो इसमें attached है, और क्योंकि oxygen ने loan pair दिये, तो oxygen के उपर क्या आ गया, plus charge, oxygen के उपर क्या गया, यहां पर plus charge आ गया, अब जैसे oxygen के उपर plus charge आ जाता है, फिर क्या होगा, वही बात, कुर्बानी, जैसे plus charge आएगा कुर्बानी, तो अब ये जो OH2 है, या oxygen, ये इसको बोलता है, कि ये जो bond है, ये bond को मुझे दे दो, तो sorry मैंने बीच में O बना दिया, this is C, ठीक है, तो ये जो bond है, ये अपने electron इधर दे दो, ठीक है, तो जैसे ये electron इधर दे देता है, ये बन जाता है, R-C, OH, और यहां पर क्या बन गया, OR, चलो, OR मैं ऐसा लिख देता हूं, ठीक है, अब जैसे ही ये अलग हो जाएगा, जैसी अलग हो जाएगा, क्या यहां पर carbon के उपर plus charge आजाएगा, ज़रा देखो, जैसी water अलग हो जाएगा bond लेकर के, तो carbon के उपर plus charge आगया, carbon के उपर plus charge देखते ही, carbon के उपर plus charge देखते ही, ये जो उपर वाला OS था, इसने, इसका जो oxygen है, इसने बोला, अरे carbon तो इतना दुख्यारा क्यों है, तो इतना दुख्यारा क्यों है, मैं हो ना, मैं bond बनाता हूं तेले साथ, तो ये यहां से वापिस इसको bond दे देता है, ये देखो, ये मतला, ये ये यहां से bond बना देता है, तो देखिएगा क्या बना यहां पर, this is R, this is C, this is double bond, this is O, this is H, और यहां पर आ जाएगा plus charge, और नीचे OR तो है ही, again क्या हुआ, oxygen के उपर आगे plus charge, क्योंकि oxygen ने अपने electron से double bond create कर दे ना, यहां पर, तो oxygen के उपर आगे plus charge, फिर oxygen क्या बोलेगा इस hydrogen को कि चलो, अपने bond pair electron मुझे दे दो, और तुम अलग हो जाओ, तो यह लो भाई, यहां से यह जो H plus है, यह H plus यहां से निकल गया, और बना क्या, R, C, अचा, OR को मैं इधर लिख देता हूँ, और यह double bond उपर O आ जाएगा, वैसे यह R dash, R dash, this is R dash, and this is R dash, देख रहा है This is R dash, and यह जो आपको H plus दिखाए दे रहा है न, क्या यह वही H plus था जो starting में combine किया था, जरा देखो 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 दियान से, starting में H plus जाके जुड़ा था न, carboxylic से, क्या last में वही H plus आपको वापस मिल गया, starting में H plus जुड़ा था, क्या last में आपको वापस H plus मिल इसलिए आप बोल सकते हो कि यहाँ पर यह जो H2SO4 है as a catalyzation का काम कर रहा है क्योंकि जितना use हुआ था उतना आपको वापस मिल गया और यह क्या produce हुआ इस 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 इस्टर्स क्या है यह इस्टर्स RC double bond OOR यह देखो इस्टर बनके तयार हुआ इस्टर्स बनके तयार हुआ अब ज़रा note करना यहाँ पर कि यह जो OH है यह किसका है यह जो OH है यह किसका है किसका है यह OH अच्छा OH भी छोड़ दो O किसका है oxygen किसका attach हो रहा है यहाँ इस्टर में ज़रा notice करना यहाँ पर किसका है यह तो यहां देखो, मैं इसको अलग कलर से बना देता हूँ देखो, alcohol के oxygen को मैं अलग कलर से बना रहा हूँ यह जो alcohol है, इसके oxygen को मैं अलग कलर बना रहा हूँ यह oxygen है, alcohol का, यह यहां से जुड़ा, यह देखो, यह alcohol का oxygen है यह यहां पर alcohol का oxygen है, यह यहां पर alcohol का oxygen है alcohol का oxygen, alcohol का oxygen and this is the oxygen of alcohol तो आप note कर रहे होंगे alcohol का oxygen OR अभी भी जुड़ा हुआ है यह देख रहे हो, यह जो OR है ना यह OR, OR जुड़ा हुआ है अभी भी इसका मतलब alcohol का क्या release हुआ होगा, H+, चलो इसको मैं अलग color से बना देता हूँ, ROH का hydrogen यह है green वाला यह ROH का hydrogen है green वाला तो यहां से जुड़ा, यह देखे, यह hydrogen है green वाला यह यहां से hydrogen है green वाला बात में यह देखो, यह hydrogen है वो green वाला, फिर बात में यह hydrogen जब इसके साथ जुड़ा, तो यह देखो, यह green वाला और यह बात में water बन करके अलग हो गया, देख रहे हो, वाटर बनके अलग हो गया, तो आर ओ एच में, आर ओ एच में ये जो आर ओ है, ये अभी भी इस्टर के अंदर मौझूद है, देख रहे हो, जब कि एच उड़ गया, ऐसे वाटर के फॉर्म में उड़ गया, जरा देख लो, ये देखो ये आर ओ में red oxygen, क्या red oxygen अभी भी इश्टर में है? है क्या R मौजूद है? yes, R तो obviously है, यह देखो नहीं, यह R अगर चाहिए तो R को अलग कलर बनाने के लिए इसको भी मैं अलग कलर से बना देता हूँ कौन से कलर से बना हूँ, इसको इसको मैं इस कलर से, blue कलर से बना देता हूँ यह देखो, यह R है न, यह देखे, यह R अभी भी मौजूद है यह यहाँ पर R, यह यहाँ पर भी R हो गया यह यहाँ पर भी R, R and this one is R, देख रहे हो तो यह जो OR है, यह अभी भी मौजूद है लेकिन H उड़ गया है, H प्लस जो है वो उड़ गया है इसी लिए, इस्टिफिकेशन एक एक एक्सेप्शन है क्यों? क्योंकि यहाँ पर होना तो यह चाहिए था कि कार्बॉक्सलिक असेड अपना H प्लस इलिस करना चाहिए था and alcohol OH- why? because alcohol are weak acid than the carboxylik लेकिन होता उल्टा है होता उल्टा है, ठीक है? तो अगर मान लीजिए, कल के दिन एक question आ गया यहाँ पर कल के दिन एक question आ गया क्या question है? question है कि, let's say question is कि आपको दो compound यहाँ पर दिये गए एक यहाँ पर आपको दिया हुआ है CH3 OH और एक दिया हुआ है C2H5 C double bond O OH, तो यह दिखिए यह है यहाँ पर alcohol और यह दूसरा यहाँ पर कौन है? कार्बॉक्सिलिक एसेड कार्बॉक्सिलिक एसेड सबसे पहला कि product क्या बनेगा? product क्या बनेगा? और दूसरा चीज, यहाँ पर यह है कि यह जो oxygen है इसको मैं red color का कर रहा हूँ यह जो alcohol है इसके oxygen को मैं red color का कर रहा हूँ ठीक है? और यह जो बाजू वाला है इसको मैं green color का कर रहा हूँ यह जो बाजू वाला oxygen है इसको मैं green color का कर रहा हूँ तो जो product होगा product में जो oxygen आएगा वो किसका होगा, यह आपको बताना है देख लो इसको सबसे परदे तो product क्या बनेगा by product यह होगा, यहां से sorry, product तो यह होगा कि this is carboxylic में से आप क्या cut करेंगे OH, यह लिजए, यहां से OH cut किया alcohol में से क्या cut करेंगे H cut किया, तो यह देखो क्या बनेगा, C2H5 C double bond O और यह जो CS3 O है यह यहां पर जुट जाएगा, कैसे O CS3 O CH3 तो यह जो O है, red color का वो यह है वो यह है और बाकी, जो by product बचा, क्या by product बचाएगा H2O, तो H2O में, यह जो carboxylic का O था ना वो oxygen water में चला गया वो oxygen water में चला गया किलिए रही है चीज़, देखो ज़रा CS3 OH, alcohol का oxygen आपको ister में मिलेगा alcohol का oxygen आपको ister में मिलेगा और जो carboxylic का जो OH था, उसका जो oxygen है वो आपको water में मिलेगा ठीक है, क्लिए रही है चीज़ यहाँ पर जो rate of reaction है देखो आप estrification करा रहे हो क्या होगा, एक alcohol react करेगा with carboxylic acid to form ister and water तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा आप जितने bulkier group लेंगे rate of reaction उतना ही कम कम होता जाएगा मतलब एक simple alcohol and simple carboxylic acid जल्दी react कर जाएगे लेकिन अगर एक bulkier carboxylic group होगा bulkier alcoholic group होगा तो ऐसे में rate of reaction slow हो जाएगा तो चाहो तो एक चीज़ यहाँ पर लिख सकते हो कि the rate of reaction the rate of reaction rate of estrification sorry rate of estrification rate of estrification is inversely proportional to the bulkier group inversely proportional to the bulkier group bulkier group the rate of estrification is inversely proportional to the bulkier group जितना ज़्यादा bulkier group रहेगा उतना ही estrification कम हो जाएगा दोनों में मतलब यह जो आपने आर लिया आर CH3 रहा तो जल्दी हो जाएगा C2 H5 रहा तो slow होगा C3 H7 होगा तो और slow होगा इस वे में जितना bulkier group लोगे उतना ही process slow हो जाएगा क्यों slow होगा इसकी भी वाज़ा जान लो because of hysteric hindrance यह यह पर problem आ जाएगी यह पर problem आ जाएगी एक दूसरे को एप्रोश करने में बहाई यह देको यह group अगर बड़े बड़े रहेंगे यह जो group है यह अलकायल ग्रूप अगर बड़े बड़े रहेंगे तो यह आपस में एक दूसरे को approach करने में इन लोग को problem आ जाएगी इसलिए जो date of reaction है वो slow हो जाएगा तो इस चीज़ को आप लोग copy कर लीजिए